Hello everyone, you are watching YouTube channel online education. मैं असिस्टेंट professor Parveen Thakur आज जिस विषय को लेकर आप लोगों के बीच उपस्थित हूँ वो है sardar Patel का राष्ट्रीय एकीकरण संबंधी विचार। ये जो टॉपिक है वो बीए तृतीय वर्ष के जो छात्र है राजनीति विज्ञान में, उनको एक पुस्तक लगी है themes in comparative political theory, Himachal Pradesh university के जो छात्र हैं। तो जो टॉपिक है वल्लभ भाई पटेल जी का, sardar Patel जी का राष्ट्रीय एकीकरण संबंधी विचार, वो मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले शुरू करते हैं जीवन परिचय से। यदि आप चैनल पर नए हैं तो जो है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जीवन परिचय, sardar Patel जी का जन्म जो है गुजरात में जो है नादियाद गांव में हुआ था। ये जो है इनके पिताजी का नाम जो है झवे-, झवेर भाई पटेल एवं माताजी का नाम जो है लाडवा देवी था। ये अपने जन्म से लेकर सत्रह वर्ष की आयु तक पटेल जो है अपने गांव में ही रहे, जहां इनका जन्म हुआ नादियाद में। तो ये सत्रह वर्ष की आयु तक नादियाद में ही रहे और इनकी जो शिक्षा है मुख्यतः वो स्वाध्याय से ही हुई। इन्हें, इन्होंने जितनी भी शिक्षा प्राप्त की अपने स्वाध्याय से ही इन्होंने शिक्षा प्राप्त की। बाद में उन्होंने लंदन जाकर जो है बैरिस्टर की पढ़ाई की। तो सत्रह वर्ष की आयु के बाद और स्वाध्याय से जो है अध्ययन करने के बाद वे लंदन गए और वहाँ से बैरिस्ट्री जो है वकालत करके आए। और जब ये लंदन से वापस आकर भारत आए तो भारत में इन्होंने जो है अहमदाबाद में आकर जो है वकालत करना जो है प्रारंभ किया। तो महात्मा गांधी जी के महात्मा गांधी जी के वि-, विचारों से प्रेरित होकर, क्योंकि महात्मा गांधी जी के विचारों से ही sardar Patel जी बहुत प्रभावित थे, इसलिए इन्होंने जो है भारत की स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया और भारत की स्वतंत्रता संघर्ष में इन्होंने महत्वपूर्ण योगदान भी दिया है। sardar Patel जी को लौह पुरुष के नाम से भी पुकारा जाता है, इनको आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। ये महासेनानी थे, ये परम देशभक्त थे और दूरदर्शी के राजपुरुष थे। इनकी सोच बहुत दूरदर्शी थी, चाहे वो राजनीति हो, चाहे वो देश हो, समाज हो, इनके प्रति जो है इनकी सोच थी वो बहुत विजनरी थी। ये एक अच्छे प्रशासक थे, अच्छे प्रशासक, एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर थे, संपन्न व्यक्तित्व के धनी थे। इनकी पर्सनैलिटी, अ, जो है, अ, डायमेंशनल, मल्टी डायमेंशनल इनकी पर्सनैलिटी थी। भारत में जो है उच्चतम राजनेताओं में इनकी गिनती होती थी, जो भारत की उच्चतम राजनेता थे उनमें इनकी गिनती होती थी। उन्हें, उन्होंने जो है भारत के गृह मंत्री एवं उपमंत्री के रूप में भी कार्य किया है। तो जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो उस समय जो भारत की जो अंतरिम गवर्नमेंट थी, उस समय, और ये जो है भारत के प्रथम गृह मंत्री थे और ये जो है उप प्रधानमंत्री के रूप में भी इन्होंने जो है कार्य किया है। पटेल जी ने भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और भारत को एकीकृत करने में, इस भारत को इंटीग्रेट करने में, प्रिंसली स्टेट से जो है एक जो है संघों का राज्य बनाने में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। भारत को एकीकृत और जो है स्वतंत्र राष्ट्र स्थापित करने में इनका महत्वपूर्ण योगदान है। इन्होंने भारत की राजनीतिक एकीकरण और के लिए जो है और उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत पाकिस्तान की गृह मंत्री के रूप में भी काम किया है। तो राष्ट्रीय एकीकरण संबंधी जो है पटेल जी के विचार इस प्रकार है। तो जो है पटेल जी राष्ट्रीय एकीकरण से क्या समझते थे, ये हम समझने का प्रयास करेंगे। इनका योगदान जो है राष्ट्रीय एकीकरण के लिए क्या था, देश को जब एकीकृत किया, राष्ट्रीय एकीकरण का अभिप्राय क्या है यहाँ पर, जब देश को इंटीग्रेट करके जो है एक संघों का राज्य बनाया गया, एक यूनियन ऑफ स्टेट्स बनाया गया, तो उसको इंटीग्रेट करने में, क्योंकि ये उस समय होम मिनिस्टर थी, तो यूनियन ऑफ स्टेट्स बनाने में इनका जो है क्या योगदान रहा है। सबसे पहले देखते हैं स्वतंत्रता संघर्ष के आंदोलन में, तो सबसे पहले इन्होंने खेड़ा का संघर्ष किया था। sardar Patel ने खेड़ा में जो है किसानों का नेतृत्व तथा मार्गदर्शन किया। खेड़ा जो है जगह गुजरात में है, यहाँ पर इन्होंने जो है किसानों का नेतृत्व किया था। यह जो है उनका सबसे बड़ा, सबसे पहला और सबसे बड़ा योगदान है। खेड़ा में क्या हुआ था कि खेड़ा संघर्ष 1918 में गुजरात के खेड़ा खंड में हुआ। इस आंदोलन में किसानों ने अंग्रेज़ों से भारी कर में जो है छूट की मांग की। जो खेड़ा खंड था वहाँ पर जो किसान है, किसानों पर अंग्रेज़ जो है बहुत ज़्यादा टैक्स लगा रहे थे, उनकी फसलों के लिए उनके ऊपर बहुत ज़्यादा टैक्स लगा रहा था। और, और जो वहाँ के किसान थे उन किसानों ने जो है पटेल के नेतृत्व में जो है अंग्रेज़ों से इस भारी कर को जो है कम करने की, इसमें छूट देने की मांग की। जब इनकी, जब इन किसानों की यह मांग जो है अंग्रेज़ों द्वारा स्वीकार नहीं की गई तो sardar Patel ने गांधी जी एवं महात्मा गांधी जी एवं अन्य किसानों के जो है नेतृत्व के साथ जो है और जोर से आंदोलन किया और उन्हें टैक्स ना देने के लिए प्रेरित किया। किसानों को जो है अंग्रेज़ों को टैक्स ना देने के लिए प्रेरित किया। अंत में जो है इनके संघर्ष के परिणाम स्वरूप जो है ब्रिटिश सरकार को झुकना पड़ा और सरकार को जो है किसानों को जो करों में, जो टैक्स में राहत जो है दी गई, जो उनको कर देने पड़ते थे उनमें राहत दी गई। यह sardar Patel का राष्ट्रीय एकीकरण में प्रथम सफलता थी। अर्थात राष्ट्र को एकीकृत करने में, लोगों में जो है जागृति उत्पन्न करने में यह उनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान था। दूसरा जो उनका एक योगदान है जो राष्ट्र को एकीकृत करने में और जो है राष्ट्र की जागृति में, वो है बारदोली सत्याग्रह या बारडोली संघर्ष 1980। बारदोली सत्याग्रह जो है यह स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान 1928 में गुजरात में हुआ बारदोली सत्याग्रह।
एक प्रमुख, यह एक प्रमुख आंदोलन था। इस आंदोलन का नेतृत्व भी श्री जो है सरदार पटेल ने किया, जो बारदोली सत्याग्रह था। 1928 में बारदोली सत्याग्रह है क्या? 1928 में गुजरात प्रांत की सरकार ने किसानों के लगान में 30 प्रतिशत वृद्धि कर दी थी। तो 1930 में जो गुजरात प्रांत की सरकार थी, जो ब्रिटिशर्स के अधीन थी, उसने किसानों को जो लगान था, किसानों के लगान में 30 प्रतिशत वृद्धि कर दी थी। sardar Patel ने इस जो है लगान की वृद्धि का जमकर विरोध किया। सरकार ने इस आंदोलन को कुचलने के लिए कई कठोर कदम उठाए। अंत में विवश होकर किसानों की मांगों को मानना पड़ा। अर्थात जब जो है इस जो है लगान की वृद्धि के विरुद्ध जो है sardar Patel के जो है साथ उनके नेतृत्व में जो है किसानों ने विरोध किया, तो सरकार ने इस आंदोलन को कुचलने के लिए कई कठोर कदम उठाए। अंत में विवश होकर किसानों की मांगों को जो है किसान जो है सरकार को मानना पड़ा और जो है करों को तीस प्रतिशत से घटाकर जो है वहाँ पर छः दशमलव ज़ीरो तीन प्रतिशत रखा गया, जो इस सत्याग्रह आंदोलन की एक सबसे बड़ी सफलता थी। इस सत्याग्रह आंदोलन के सफल होने के बाद जो जो है बारदोली में जो महिलाएँ थी, महिलाओं ने जो है वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी। तो जब उन्होंने जो है इस आंदोलन का, इस बारदोली सत्याग्रह का सफलतापूर्वक जो है नेतृत्व किया, तो उसके बाद वहाँ पर महिलाओं ने उन्हें जो है सरदार की उपाधि दी थी। तो इन संघर्षों से भारत जो है स्वराज्य के करीब पहुँचा और स्वराज्य प्राप्त करने के बाद उन्होंने राष्ट्रीय एकता को मजबूत किया। तो महात्मा गांधी के साथ साथ इन्होंने जो है नेतृत्व प्रदान किया किसानों को और भारत की राष्ट्रीय एकीकृत करने और लोगों में राष्ट्रीय जो है जागरूकता फैलाने का इन्होंने महत्वपूर्ण कार्य किया। आज़ादी के बाद जो है जब भारत आज़ाद हुआ तो आज़ादी के बाद जो है वल्लभ भाई पटेल का योगदान राष्ट्रीय एकीकरण में, जब भारत स्वतंत्र हुआ पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो उसके बाद भी इनका जो कंट्रीब्यूशन है वो आदित्य है भारत की जो है कॉन्टेक्स्ट में। वल्लभ भाई पटेल के दृढ़ जो है नायक तथा वे जो है दृढ़ जो है साहसी व्यक्तित्व के व्यक्ति धनी थे। उन्हें कभी भी किसी पद का लोभ नहीं था, अर्थात वो कभी भी किसी राजनीतिक पद के लोभ में वो काम नहीं करते थे, बल्कि वो राष्ट्र सेवा को सर्वोच्च मानते थे। राष्ट्र सेवा को हमेशा वो सर्वोच्च रखते थे। स्वतंत्रता के बाद उन्होंने उपमंत्री तथा गृह मंत्री का कार्य सौंपा गया। जब भारत स्वतंत्र हुआ तो उसके बाद उन्हें जो है गृह मंत्री और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का कार्य सौंपा गया। तो उन्होंने गृह मंत्री के रूप में कार्य करते हुए भारत की भारत को जो है एकीकरण करने में बहुत भूमिका निभाई। अर्थात जब जो है हमारे यहाँ पर पाँच सौ पैंसठ जो दो देसी रियासतें थी, उनको एकीकृत करने में, उनको भारत में मिलाने में उन्होंने जो है बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसलिए उनको जो है आयरन मैन ऑफ इंडिया, लौह पुरुष का नाम दिया जाता है। तो आज़ादी के बाद जो उनका देश को एकीकृत करने में जो भूमिका है, वो इस बात से देखी जा सकती है कि किस प्रकार उन्होंने शांतिपूर्वक पाँच सौ पैंसठ रियासतों में से बहुत सारी रियासतों को जो है भारत के संग में मिला दिया। तो देश को एकीकृत करने में पटेल जी की क्या भूमिका है, राष्ट्रीय एकीकरण में इनकी क्या भूमिका है। sardar Patel की गृह मंत्री के रूप में पहली प्राथमिकता यह थी कि देशी रियासतों को भारत में मिलाया जाए। तो जब भी जो है गृह मंत्री बने तो उनकी पहली प्राथमिकता यह थी कि देशी रियासतों को जो प्रिंसली स्टेट्स थे, पाँच सौ पैंसठ प्रिंसली स्टेट्स थे भारत में जब हम जो है स्वतंत्र हुए थे, तो उन पाँच सौ पैंसठ जो है प्रिंसली स्टेट्स को जो है मिलाकर जो है एक राज्यों का संघ बनाना था, एक यूनियन ऑफ स्टेट बनाना था। तो उसके लिए उन्होंने जो है प्रथम प्रयास किया। भारत के एकीकरण में उनका महान योगदान के लिए उन्हें भारत का जो है लौह पुरुष कहा जाता है। स्वतंत्रता के समय भारत में पाँच सौ पैंसठ जो है देशी रियासतें थी जो राजा रजवाड़ों द्वारा चलाई जाती थी। इनका क्षेत्रफल जो है चालीस प्रतिशत था इन जो है देशी रियासतों का। पटेल ने जो है मेनन के साथ मिलकर देशी रियासतों के राजाओं को समझाया। भी जो है देशी रियासतों के इन पाँच सौ पैंसठ देशी रियासतों के राजाओं से मिले, उन्हें समझाया और उन्हें भारत में शामिल होने के लिए मनाया। और बहुत सारी देशी रियासतें जो है इन जो है पाँच सौ जो है पैंसठ रियासतों में से बहुत सारी जो देशी रियासतें हैं वो भारत संघ में मिल गई। तो पटेल की जो तुलना है देशी रियासतों को भारत में मिलाने के कारण जो है पटेल की तुलना जर्मनी के जो है लौह चांसलर प्रधानमंत्री बिस्मार्क से भी की जाती है। पटेल ने बिना खून जो है खराबे की भारत को, भारत में जो है अधिकतर रियासतों का एकीकरण किया और कुछ रियासतें ऐसी थी जो ना तो भारत में मिलना चाहती थी और ना तो वो पाकिस्तान में मिलना चाहती थी, बल्कि वो स्वतंत्र रहना चाहती थी। तो ऐसी रियासतों को भी पटेल ने जो है भारत में जो है मिलाया अपनी सूझबूझ और योग्यता के दम पर। तो ऐसी रियासतों में जो है जूनागढ़ और हैदराबाद और जो है कश्मीर की रियासतें प्रमुख थी। तो बाकी लगभग सभी रियासतें पटेल के आमंत्रण पर भारतीय संघ में शामिल हो गई थी, लेकिन केवल जम्मू कश्मीर, जूनागढ़ और हैदराबाद, ये तीन ऐसी रियासतें थी। जम्मू कश्मीर, जूनागढ़ और हैदराबाद ये स्वतंत्र रहना चाहते थे, ये ना तो भारत में मिलना चाहते थे, ना तो ये जो है पाकिस्तान में मिलना चाहते थे। तो यहाँ के राजाओं ने जो है इस आमंत्रण को नहीं स्वीकारा और ये रियासतें स्वतंत्र रहना चाहती थी। तो सबसे पहले हम जानेंगे जूनागढ़ रियासत को किस प्रकार जो है जो है उन्होंने जो है राष्ट्रीय, राष्ट्र में जोड़ा, भारत राष्ट्र में जोड़ा, एकीकृत किया। जूनागढ़ जूनागढ़ जो है सौराष्ट्र के पास यह जो है सौराष्ट्र के पास एक छोटी सी रियासत थी और यह चारों ओर से भारतीय भूमि से घिरी हुई थी। तो जूनागढ़ के नवाब जो है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है पाकिस्तान में घोषणा जो है पाकिस्तान में विलय की घोषणा कर दी थी। तो जूनागढ़ के जो नवाब थे उन्होंने पंद्रह अगस्त को जो है, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने ये कहा था कि जो भी समुदाय जो है चाहे वो भारत में मिलना चाहता है चाहे वो पाकिस्तान में मिलना चाहता है वो लोग स्वतंत्र है। तो इन रियासतों में से इन तीन जो रियासतें हैं जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू कश्मीर, ये स्वतंत्र रहना चाहते थे। तो जूनागढ़ के नवाब ने पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को यह घोषणा की कि वो पाकिस्तान में जो है मिलना चाहते हैं। तो इन रियासतों में जो रहने वाली सर्वाधिक जनता थी वो हिंदू जनता थी जो है जूनागढ़ में, तो वो जो है भारत में मिलना चाहती थी, भारत में विलय होना चाहती थी। लोगों ने नवाब के विरुद्ध विद्रोह किया तो भारतीय सेना ने जूनागढ़ में प्रवेश कर कर जो है नवाब को डर से जो है भगा दिया और नवाब डर के मारे पाकिस्तान जो है चला गया। और परिणाम स्वरूप नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में जूनागढ़ को भारत में मिला दिया। फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस में जूनागढ़ में जनमत संग्रह करवाया गया जो भारत के पक्ष में रहा और जो है जूनागढ़ को भारत में मिलाया गया। तो जूनागढ़ को इस तरह अंबेडकर ने जो है भारतीय संघ में मिलाया। हैदराबाद, हैदराबाद जो है दूसरी सबसे यह सबसे बड़ी जो है रियासत थी। हैदराबाद भारत की सबसे बड़ी रियासत थी पाँच सौ पैंसठ रियासतों में। तो यह रियासत जो है चारों ओर से भारतीय भूमि से घिरी हुई थी। हैदराबाद के निज़ाम जो थे, हैदराबाद के निज़ाम जो है पाकिस्तान के प्रोत्साहन में आकर भारतीय संघ में ना शामिल होने का इन्होंने निर्णय लिया। अर्थात जो उस समय हैदराबाद के निज़ाम थे उन्होंने पाकिस्तान के प्रोत्साहन में आकर जो है भारत में ना शामिल होने का निर्णय लिया और इन्होंने जो है एक स्वतंत्र राज्य के रूप में जो है हैदराबाद को स्थापित करने का प्रयास किया या स्थापित करना चाहा। तो इस उद्देश्य के लिए वह अपनी सेनाएँ आगे बढ़ाने लगा और जो है बहुत सारे हथियार आयात वह निर्यात करने लगा हैदराबाद का निज़ाम। तो इस सबको देखकर, इन सब गतिविधियों को देखकर sardar Patel चिंतित थे। परिणाम स्वरूप उन्होंने भारतीय सेना को 13 दिसंबर 1948 को हैदराबाद में प्रवेश जो है कर गई जो है 13 सितंबर 1948 को भारतीय सेना, और परिणाम स्वरूप तीन दिनों के बाद निज़ाम ने आत्मसमर्पण कर दिया और नवंबर 1948 को जो है हैदराबाद को भी जो है भारतीय संघ में विलय कर दिया गया। तो इस प्रकार उन्होंने हैदराबाद को जो है भारतीय संघ में मिलाने के लिए जो है जो अपना योगदान दिया sardar Patel ने। उसके बाद जम्मू कश्मीर की समस्या जो है सबसे जो है कॉम्प्लेक्स समस्या थी, जिसको जो है फाइनली जो है 2019 में जो है एक, जो है एक फाइनल सेटलमेंट जिसका किया गया। तो जम्मू कश्मीर की समस्या क्या थी कि जब जो है ये रियासत थी, ये रियासत जो है पंडित नेहरू की स्वतंत्रता के समय जो है स्वतंत्रता के बाद यह कर जो है अपने पास उन्होंने जो है जम्मू कश्मीर को रख लिया था कि यह समस्या एक अंतर्राष्ट्रीय समस्या है, इस समस्या को संयुक्त राष्ट्र संघ या कश्मीर के मुद्दे को लेकर जो है भारत और पाकिस्तान हमेशा से ही इनमें संघर्ष चलता रहा है। तो जम्मू कश्मीर की समस्या थी क्या, जब जो है जम्मू और कश्मीर के जो राजा थे उस समय वो हरि सिंह थे और हरि सिंह थे। ये एक प्रिंसली स्टेट थी जम्मू कश्मीर। यहाँ का जो राजा था, यहाँ का राजा हरि सिंह था और वह ना तो भारत में मिलना चाहता था हरि सिंह और ना ही वह जो है पाकिस्तान में मिलना चाहता था। तो वह जो ना तो वह भारत में मिलना चाहता था, ना वह पाकिस्तान में मिलना चाहता था। अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है क्या होता है कि पाकिस्तान जो है ट्राइबल इन्फिल्ट्रेशन करके जो है ट्राइबल इन्फिल्ट्रेशन करके जो है राजा पर आक्रमण कर देता है, राजा हरि सिंह पर। तो मजबूरी में आकर जो है राजा हरि सिंह जो है भारतीय संघ से जो है मदद माँगता है, जो है मिलिट्री मदद माँगता है, जिसके जो है बदले में भारत संघ जो है उससे instrument of accession, instrument of जो है एक्सेशन साइन करवाता है, जिसमें ये कहा जाता है कि जब कश्मीर में परिस्थितियाँ ठीक होती हैं तो जो है वहाँ के लोगों को रेफरेंडम के तहत ये डिसाइड करने का अधिकार होगा कि वो भारत में मिलना चाहते हैं या पाकिस्तान में मिलना चाहते हैं। तो जब जो है यह इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पास हुआ या इसको साइन किया गया, उसके बाद जो है पाकिस्तान की सेनाओं को जो है जम्मू कश्मीर से जो है भगाया गया और कुछ पार्ट जो है उन्होंने ऑक्यूपाई भी किया। तो फाइनली जो है जम्मू कश्मीर की समस्या जो है भारत पाकिस्तान जो है उन्नीस सौ सैंतालीस से ही यूएनओ और दूसरे प्लेटफॉर्म पर दोनों ही देश जो है जो है अपने अपने आर्गूमेंट रखते आए हैं। तो 5 अगस्त 2019 को भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह जी के प्रयास से कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा जो दिया गया था अनुच्छेद 370 के अंतर्गत और पैंतीस ए के अंतर्गत, जब जो है इसको जो है ऑटोनॉमस स्टेट का दर्जा दिया गया था, जब इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन के तहत जो है जम्मू कश्मीर को जो है भारत में मिला लिया गया था। इसी के साथ जो है जो है 2019 में जब जो है आर्टिकल 370 को और जो है आर्टिकल 35 ए को हटाकर जो है जम्मू कश्मीर को भारतीय संघ में मिला दिया जाता है, तो उसी के साथ 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर और लद्दाख को जो है दो केंद्र शासित प्रदेशों के रूप में अस्तित्व में लाया गया। तो जो है फाइनली जम्मू कश्मीर जो है भारतीय संघ का हिस्सा बन जाता है। तो इसमें भी जो है पटेल का बहुत योगदान था उन्नीस सौ सैंतालीस में। वर्तमान समय में तो श्री नरेंद्र मोदी और जो है गृह मंत्री जो है श्री अमित शाह की जी के नेतृत्व में। तो इसके अलावा जो है भारत की संवैधानिक प्रक्रिया या संविधान के निर्माण और उसके दृढ़ीकरण में भी पटेल जी का बहुत योगदान है, क्योंकि जब भारत का संविधान बन रहा था, भारत के संविधान की स्थापना और संवैधानिक परंपराओं के निर्माण में भी sardar Patel जी का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। भी संविधान सभा की जो निर्माण की तीन उपसमितियाँ थी उसके अध्यक्ष थे, जिनमें अल्पसंख्यक समिति है। इसके लिए उन्होंने जो है अल्पसंख्यकों को जो है स्थान सुरक्षित करने का विरोध किया और जो है संविधान समिति के द्वारा जो है उनका विचार ये स्वीकार किया। यदि आवश्यकता पड़ी तो राष्ट्रपति जो है राज्यों में, राज्यों के शासन को अपने हाथ में ले सकता है, यह भी इनकी रिकमेंडेशन थी। वे मौलिक अधिकारों की समिति के से भी संबंधित थे। तो संविधान निर्माण में भी उनका जो योगदान है वो बहुत अद्वितीय है। गृह मंत्री के रूप में राष्ट्रीय एकीकरण में योगदान, तो sardar Patel वे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने भारतीय जो है नागरिक सेवाओं को इंडियन सिविल सर्विसेज को जो है उन्होंने जो है भारतीय सेवाएँ बनाया, इंडियन जो है एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज बनाया। तो इन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज को जो है आईएएस में, आईसीएस को जो है आईएएस में कन्वर्ट किया। इन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज जो अंग्रेज़ों के समय हुआ करती थी उनका नाम बदल कर जो है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज किया गया। अर्थात जो है उन्होंने जो है अंग्रेज़ों की सेवा करने वालों में विश्वास भरकर उन्हें जो है राज जो है भक्ति से जो है देशभक्ति की ओर जो है उनको राजभक्ति से देशभक्ति की ओर मोड़ा। इस कदम के कारण उनकी जो है राष्ट्रीय जो है एकीकरण और प्रशासनिक समस्याओं को सुलझाने में उनका महत्वपूर्ण योगदान है। इसके अलावा देशी तथा विदेशी समस्याओं को सुलझाने में भी समय समय पर sardar Patel ने जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू को बहुत प्रकार की जो है देशी समस्याओं और विदेशी समस्याओं के विरोध में जो है उन्होंने खुलकर जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू के समक्ष अपनी बातें रखी और 1950 ईस्वी में पंडित जवाहरलाल नेहरू को उन्होंने पत्र लिखकर चीन तथा जो है चीन की तिब्बत के प्रति जो है नीति के प्रति सावधान किया। इस पत्र में उन्होंने चीन के व्यवहार को जो है जो है बताया कि चीन किस प्रकार की जो है भाषा का यूज़ जो है भारत के संदर्भ में कर रहा है या चीन का जो रवैया है वो भारत के प्रति किस प्रकार का है। तो निष्कर्ष में हम कह सकते हैं, निष्कर्ष में हम कह सकते हैं कि sardar Patel ने राष्ट्रीय एकीकरण में महत्वपूर्ण योगदान दिया है, चाहे वह योगदान स्वतंत्रता संघर्ष के संदर्भ में हो या स्वतंत्रता के बाद जो है देशी रियासतों के एकीकरण में हो। sardar Patel ने इन सभी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और sardar Patel को जो लौह पुरुष की जो उपाधि दी है, सरदार की उपाधि दी है, वास्तव में सही है। लौह पुरुष के रूप में उन्होंने भारत को एकीकृत किया है और सरदार के रूप में उन्होंने स्वतंत्रता संघर्ष के आंदोलनों में जो है उन आंदोलनों का नेतृत्व किया है। धन्यवाद।